आप देख रहे हैं दखल न्यूज सुबाल अगबल 6 बजे एक तेज रफ्तार बस खड़े स्ट्रक के पीछे से टकरा गई जिसमें 10 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई कई लोग खायल हुए इस बस में कई यात्री फसे हुए थे तेज रफ्तार बस के ट्रक के पीछे से टकर से उसका अगला हिस्सा बुरी तरहा छतिग्रस्थ हो गया ट्रक में फसे बस की अलग करने के लिए जेसीडी का इस्तमाल किया गया प्रधान ट्रेवल्स की ये बस रीवा से सीधी जा रही थी इसी दोरान बाइपास पर ये हादसा हुआ गटना के बाद यात्री घबरा कर चिलाने लगे वहां से गुजर रहे लोगों ने इसकी सूचना पुलिस को दी और एंबुलेंस को दी उन्होंने बस के पीछे का दर्वाजा खोल कर बैठे यात्रियों को भी भार निकाला और घायल यात्रियों को इलाज के लिए रीवा के संजेगांदी अस्तमाल में भड़ती करवाया बस दी और इसकी स्थी और इसकी स्थी और इसमसे खिटी है तो पुरा लेट साइड वस का द्रैक्सर हो गया है तूर गया है और इसी की वज़े से जो टेसंजर बैठे थे पूपी कमी रूप से इंड़ हो गया है दखल नियू समवादाता राजकमर पांडे ने बताया कि बस में करीब साथ यात्री सवार थे खायल यात्रियों का कहना है कि ड्रैवर बस को बहुत तेज रफतार से चला रहा था इसी दोरान गुड बाइपास पर वो नियंत्रन खो बैठा और बस सड़ा किनारे खड़े ट्रक के पीछे हिस्से में जातक राई अगले हिस्से में बैठे ड्राईवर और यात्रियों की मौत हो चुकी थी इस मंजर को देख पीछे बैठे यात्री खबरा कर शिलाने रगें संभागायुक्त डॉक्टर अशुक कुमार भारगव एवं रिवा पुलिस महाने रिक्षक चंचल शेखर ने संजे गाली अस्पताल पहुचकर मृतक के परिजनों को धानदस बंधाया संभागायुक्त ने कहा कि प्रिशाशन की तरफ से हर संभव मदद दिलाई जाएगी वहीं अंचल शेखर द्वारा कहा गया कि प्रधान ट्रेवल्स के उपर कड़ी सी कड़ी टेंडात्मा करवाई की जाएगी प्रधान बस सर्वीस की बस है वो रिवा के ही रहने वाले उनकी कई बसे चलती है और ये बस हाथसा में जैसी बात हुई है गायलों से उनका कहना है कि बहुत तेज गती से बस चल रही थी जबलपूर से चली थी ये और सीधी तक जा रही थी तो इसमें निश्चित रूप से और ड्राइवर जो है कूद कर भाग गया है तो ड्राइवर को हम लोग मात्र जो है एकसिडेंट का रूपी ना मानते हुए उस पे हम कलपी विल होमी साइड नौट एमांटिंग टू मदर 304 की कारवाई करेंगे एक तो वो है और दूसरी इस बात है कि अगर उसके फिटनेस और मांकी चीजों में कमी है तो उस पे मालिक और उसका जो ओनर है फ्लीट का ओनर है उस पे भी हम कारवाई करेंगे पूर्व मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने इस धीशन सड़क हाथ से पर दुख चकाया है मुख्यमंत्री कमलनाथ ने ट्विक्ट कर कहा कि रीवा से सीधी जा रही एक यातरी बस के दुरगधना ग्रस्तों होने की दुगध सूचना प्राप थूई भीचेंग दुरगधना में म्रच सभी यातरियों के परिवारों के प्रती मेरी शोक संबेद राएं एस दुरगधना में घायल सभी यातरियों का समुचित इलाज कराने के निर्देश दिये गए हैं वित्यवर्ष की दूसरी तिमाही में GDP ग्रोज 6 साल के निचलेस तर 4.5 फीसिवी तक पहुँच गई थी RBI गवर्नर शक्ती कांत दास की अधिक्षिता वाली मौत रिक नीटी समीटी की बैठक के बाद दरों का ऐलान हो गया अनुमान के विप्रीद रिजर्व बैंक ने रैपो रेट और रिवर्स रैपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया है इसके अलावा रिजर्व बैंक ने 2019-20 के लिए विकास तर का अनुमान 6.1 प्रतीशत से घटा कर 5 प्रतीशत कर दिया है Reserve Bank के गवर्नर शक्ती कांतदास ने मीडिया से कहा कि MPC के अनुसार आर्थिक गतिविधिया कमजोर हुई है और आउट्पुट गैप अभी नेगेटिव है ...downwards from 6.1% in the October policy to 5% that is 4.9 to 5.5% in H2 and 5.9 to 6.3% for H1 of 2021. The MPC was of the view that economic activity has weakened further and output gap remains negative. However, several measures already initiated by the government and the monetary easing undertaken by the Reserve Bank since February 2019 are gradually expected to further feed into the real economy. The impact of external benchmarking of lending rates by banks will further play out in the coming days and months. inflation is rising in the near term but it is likely to moderate below target by Q2 of 2021. इससे पहले देश की आर्थे विकास दर्व में लगातार गिरावट को देखते हुए, बैंकिंग सिस्टम में नगदी बढ़ाने के इरादे से Reserve Bank 2019 में अब तक रैपुरेट पांच बार खटा जुका है. तिहार जेल से बाहर आने के बाद गुरुवार को पूर्व ग्रह मंत्री पीची दम्रम ने बोधी सरकार पर निश्याना साधा. उन्होंने कहा अर्थ व्यवस्ता पर सरकार दिशाहीन है. साल के अंति तक विकासदर पांच फीसिदी तक पहुंचती है, तो हम भागशाली होंगे. याद रखे कि डॉक्टर अर्विंदर सुब्रमन्यम ने पांच फीसिदी विकासदर की चेतावनी दी थी. असल में यह पांच फीसिदी नहीं है, यह एक दिशमलव पांच फीसिदी से कम है, क्योंकि जीडिपी टैक करने का तरीका संद्यास्पद है. खुद की गिरफतारी पच्चिदंबरम ने कहा कि सरकार पूरी तरह से गलत है, क्योंकि उनके पास कोई सबूत नहीं है, सरकार लगातार गलती पर गलती कर रही है, जिन्हें छुपाने के लिए इस तरह के कदम उठाए जा रहे है. The government is wrong. It is wrong because it is clueless. It is unable to look for the obvious clues because it is stubborn and mulish in defending its catastrophic mistakes like demonetization, flawed GST, tax terrorism, regulatory overkill, protectionism and centralized control of decision making. in the Prime Minister's office. Please reflect on each one of the charges that I have made. In the days to come, I shall speak, give interviews and write elaborately on each one of them. Nothing sums up the state of the economy better than the following series of numbers. 8, 7, 6.6, 5.8, 5 and 4.5. Those are the quarterly growth rates of GDP in the last six quarters. पूर्व केंद्रे मंत्री चिदंबरम ने कहा, 106 दिन के बाद आप से बात करने में खुशी हो रही है. मुझे जब घर से गिराफतार किया गया तो सबसे पहले जम्मू कश्मीर के लोगों की याद आई जिन्हें इस तरहार रखा गया है. पूर्व वित्य मंत्री ने कहा कि आज बिना किसी आरोप के लोगों को हिरासत में लिया जा रहा है. सुप्रेम कोट के आदेश का वैस स्वागत करते हैं. देश की पूर्व प्रधान मंत्री इंद्रा गांधी की 1984 में हुई हत्या के बाद बढ़के सिख विरोधी दंगों के जक्म अब तक पूरी तरहा से नहीं भरे हैं. इस दंगे में कई निर्दोशों को जान गवानी पड़ी थी. इंद्रा गांधी की हत्या के बाद बेकाबू हुए कॉंग्रेसियों का गुस्सा निर्दोशों पर फूट पड़ा था. हाल ही में 1984 के दंगों को लेकर देश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे मनमोहन सिंग ने कहा है कि उस वक्त अगर दिवगंत इंद्र कुमार गुजराल की बात मान ली गई होती तो देश में इतने हालात नहीं बिगड़ते. मनमोहन सिंग ने आएके गुजराल के सौवे जरंदिन के मौके पर आएजित इस समहरों में यह बात कही. उन्होंने कहा कि इंद्रा गांदी की हत्या के बाद हुए दंगों को टाला जा सकता था. अगर गुजराल की सलहा को मानते हुए हिंसा पर काबू पाने के लिए जल से जल से जल सेना को बुला लिया जाता. The sad event of 1984 took place. Gujralji, on that very sad evening, he went to the then home minister, Shri P. V. Nassim Rao, and said to him that the situation is so grave that it is necessary for the government to call the army at the earliest. If that advice had been needed, perhaps the massacre that took place in 1984 could have been avoided. 1984 में जो नर संखार हुआ उसे टाला जा सकता था. Manmohan Singh ने ये भी कहा कि गुजराल और मैं एक ही विरासत को साजा करते हैं, कि हम पाकिस्तानी रिफ्यूजी थे जो भारत देश के प्रधानमंत्री बने. कारिकरम के दोरान सिंग ने कहा कि मैं गर्व महसूस करता हूँ कि मैंने अपना करियर मासको में उस वक्त शुरू किया जब आई के गुजराल एमबेजिटर थे. पढ़वानी में ग्रहमंत्री बाला बच्चन का एक वीडियो शोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है, जिसमें वो गाउं के लोगों को कतित तौर पर कॉंगरेस में शामिल होने के लिए कह रहे हैं. यह वीडियो ग्राम पंचायत जलगौन पातिल समाज के कारिक्रम का है, इस वीडियो में बाला बच्चन बोलते नजर आ रहे हैं कि आप जो राशी मांगना चाह रहे हैं उससे ज्यादा दूँगा, पहले कॉंगरेस पार्टी जोइन करो, अब हम मूर्ग नहीं बनने वाल तो सब हमारे खिलाफ हो गए, संगाओ, संगोदा, बिल्वा, डेब और रंगाओ में पैसे दिये, सब हमारे खिलाफ गए, हमने पचास पचास हजार के किसान के करदें माफ किये, लिस्ट लेकर आऊंगा, पचास प्रतिशत लोगों का करद माफ हुआ, हम तुम्हारे और तुम फूल फूल करो, तो हम मूर्ग नहीं बनेंगे, हलाकि उनके वीडियो के वारल होने के बाद, ग्रहमंत्री बाला बच्चा ने सफाई में कहा कि उनके शब्दों को गलत माना जा रहा है, और वीडियो एक पार्टी की वैठक का था, जहां वह कॉंग्रेस कारेकरत मां को संबोधित कर रहे थे, वास्तविक्ता वेह नहीं है जो कहा जा रहा है, जो रासी मंगना चाहर हो, उस मैं दूंगा और से ज्यादा दूंगा, लेकिन पहले आप विचार कर लो, और पहले कांग्रेस जाइन करो, ठीक है, उसके बाद क्योंकि हमको इन सब को भी जवा पहले थे, कि हमने तुमारे जो वर्षों से जो मांगली भवन, बिल्वा में मैंने कष्ट मुवान के पैस्ति मंदिर के लिए रासी थी, तो समाज के लोगों ना बैट की जो को बोली थी है, जो बेस्के गाओं में, का हुआ लोगों का, हम नहीं बदलते हैं, लोगों में पहले सोच और लोगों की यह है, कि भई नेता बदलते हैं, लेकिन देखनो, यहां तूलता हुआ है, तो पहले हमारे जाने के बाद इनको पक्के करो, मैंने अगर यहां कोई भी अभी घुशना की, तो दना दन, जमातन, दना दन अवारे पड़े वारों को भी लगेगा, पहले हमारे लिए करो, तो पहले वो हमारा इंतजाम, पहले जो आप जो करने जा रहे हो, पहले हम हमारी पार्टी का इंतजाम करें, आप हमको विचार करके बता देना, दो-चार दिन बाद हम फिर आ जाएंगे, यहां तो घाटे का सोधा है, जिसके लिए हम जो राद दिय ग्रहमंत्री बाला बच्चन के इस वीडियो के शोशल मीडिया पर वारल होने के बाद प्रिदेश की राजनीती में एक नया विवात खड़ा हो गया है भाजपा ने इसका कड़ा विरोत करते हुए इसे पद का दुरुपियोग बताया है वारल वीडियो सुमवा रात का बताय जा रहा है बाला बच्चन बढ़वानी जिले की राजपुर विधानसभा सीच से चार बार के विधायक हैं अपने निरवाचन छेत्र में जलगाओं गाओं में पाटिल समाज द्वारा आयजवेते का सम्मान समारों को विसंबोदित कर रहे थे इस दोरान मंतरी ग्रामीडों के सवालों का जवाब दे रहे थे जिसमें ग्रामीडों ने विकास कार्य के लिए धनकी मांग की थी जिसके जवाब में उन्होंने कहा कि आप जो मांग रहे हैं उस से अधिक राशी में दूँगा पहले विचार करें और पॉंग्रेस में शामिल हों क्योंकि हमें उन सभी मतलब पार्टी कारेकरता को जवाद देना होगा अब हम मूर्ख नहीं बनने वाले इसके बाद भाजप पाने ग्रहमंत्री पर निशाना साधा है बीजेपी प्रवक्ता रजनी शागरवाल ने कहा ग्रहमंत्री वाला वच्चन द्वारा ना केवल अपने पद का दुर्प्योग है बलकि जनता को पार्टी जॉइन कराने के रिद धंकाने का भी मामला है यह समाज के लोगों को सं राजपाल से करेंगे संजा लोग स्वामी में हनी ट्रैप मामले की खुलासे के साथ सरकार ने जीतू सोनी के अवैद कारोबारों पर शिकंजा कसा और मानवत तसकरी अतिक्रमन लूट वा अन्य मामले डर्च किये जीतू सोनी के अवैद निर्मान पर गुरुवार राजे से नगर निगम का बुल्डोजर चलना शुरू हो गया साउथ तुकोगंज इस्थित होटल वेस्ट वेस्टरन के अवैद हिस्सों को हटाने का काम शुरू हुआ इसके साथ ही गीता भवन चौराहा इस्थित होटल माय होम कनारिया रोड इस्थित सोनी के बंगले ओ ओटू और न्यू पलासिया इस्थित ओटू काफे के अवैद हिस्सों पर भी कारवाई हुई जिला प्रिशाशन पुलिस और नगर निगम के अफसरों ने चारो जगह मोहायना करने पर दस्तवे जुटाने के साथ ही कारवाई की रूप रेखा दो दिन पहले ही तयार कर ल इमारत में कितना हिस्सा तोड़ा जाना है माई होम होटल पर कारवाई के दौरान निगम की तीन में से दो पोकलेन मशीन तकनीकी खरावी की वजह से बंद हो गए इस कारवाई से पहले सौ से ज्यादा गैस सिलिंडर भी जब्त किये गए कारवाई के लिए निगम ने 12 पो बेस्मेंट में पारकिंग बनानी थी लेकिन मौके पर दो हॉल बने हैं जिसकी दिवारें तोड़ी गई हैं साउथ तुकोगंज इस्थित वेस्ट वेस्टरन होटल की टॉप फ्लोर पूरी तरह अवेद मिली इसके अलावा बेस्मेंट में पारकिंग की जगां हॉल और कम बनाये गए हैं वहां भी खुला छेत्र नहीं छोड़ा गया है कनाडिया रोदेश सिर्थ सोनी के बंगले पर काफी अवेद निर्मार मिला बहां 2100 वरफीट की मंजूरी है लेकिन बंगला साथ से 8000 वरफीट जमीन पर बना है इसके अलावा आसपास भी अवेद कबजा है टिकमगड जिला मुख्याले की तहसील इन दिनों सरकारी करमचारीों की महरभानी से ठेके पर चल रही है तहसील में रीडर का कार्य करमचारी से ना कराकर एक प्राविट व्यक्ति से कराया जा रहा है ऐसा नहीं कि जिले के आलाधिकारियों को इसकी जानकारी नहीं है दरसर टीकमगड तहसील में पिछले कई महीनों से नियम विरुद अर्विंद प्रजापती रीडर का कारे कर रहा है जबकि रीडर के पद पर उंप्रकाश नापित पदस्थ है लेकिन साहब की महरबानी और दर्यादिली का सारा कारे निजी व्यक्ति के हाथों में दे दिया है किसानों का कहना है कि तहसील कारे में प्रजापती ही सब काम करा देते हैं अब आप कल्पना करिए कि जब किसान तहसील में अपने कारे से पहुंचते हैं तो उनकी मुलाकात किसी सरकारी करमचारी से नहीं बलकि एक निजी व्यक्ती अर्विंद प्रजापती से होती है. जो पूरी तहसील का संचालन करता है अगर इन किसानों की बातों को माने तो चपरासी से लेकर तहसीलदार तक के सारे कारे अर्विंद प्रजापती ही निप्टाते हैं किसी भी साश की ऑफिस में निजी व्यक्ती से कारे कराना नियम विरुद है और संबंदित अधिकारी के खिलाफ डंडात्मा कारवाई होनी चाहिए तहसीलदार अनिल तलैया से फोन पर इस मामले पर प्रतिक्रिया लेनी चाही तो उन्होंने फोन रिसीव नहीं किया कलेक्टर ने भी फोन रिसीव करना उचित नहीं समझा तहसील में रीडर पद पर पदस्त ओम प्रकाश नापित कहते हैं कि हाँ प्राइविट व्यक्ति कुछ काम कर रहे हैं उनको जरूरत पढ़ने पर बुला लेते हैं अगर किसी को कोई दिक्कत है तो कल से हटा देंगे प्रीवा के जवा में कई समाधिक संगठनों ने आंगन बाडियों में बच्चों को अंडा दिये जाने के निर्णे का समर्थन करते हुए इसे सराहनिये कदम बताया है संगठनों ने बाजार में रैली निकाल कर सरकार के निर्णे का समर्थन किया है संगठन का कहना है कि सरकार द्वारा कुपोशन को दूर करने के लिए आंगनबाडी में अंडो का वित्तरण का निर्णे सनहानिय है गौर्तरव है कि समस्त आंगनबाडी केंद्रों में बच्चों को एक सप्तहा में तीन दिन अंडा देने का निर्णे लिया गया है कॉंग्रेस पार्ठी के जिला कारेकारी अध्यक्ष गिरीश सिंग ने कहा कि सरकार की अंडवितरन के निर्णे का समर्थन जिस तरीके से छेत्र के तलित आधिवासी पिछड़ावर्ग के लोगों ने किया है वह काविले तारीथ है कारिकरम की अध्यक्षिता कर रही सामाज एक कारिकरता सिया दुलारी आधिवासी ने कहा कि खाद्य असुरक्षा और कुपोशन से मुक्ती के लिए जन्य यात्रा के जरिये समाज और सरकार के दीज एक सूत्र इस्थाप्रित करने की कोशिश की जा रही है इस दौरान समाज छेतना अधिकार मंच द्वारा मुख्रमंतरी के नाम पर सिल्दार को क्या पन्सौपा सिंग्रॉली के घोगरा गाव में मामूली विवात को लेकर दो पक्षों की भी जगड़ा हो गया और जम कर लाठी डंडे चले जगड़े में राम सजीवन नाम का व्यक्ति घायल हो गया जिसको लेकर इलाज के लिए अस्पताल लाया गया जहां जौक्टर ने उसे म्रद घुशित कर दिया पुलिस ने मामला दर्ज कर तीन आरोपियों को अलग-अलग जगह से गरफतार कर लिया है बताया जा रहा है कि वारदात को अंजाम देने वाले तीनों आरोपी भागने की फिराथ में थे यह आरोपी आपस में रिष्टिदार हैं पुलिस ने तीनों को गरफतार करने आले में पेश कर दिया है आपसी निकट संबंदी दो पक्चों की वह जगड़ा हो गया उसमें लाठियां भी चली जिसमें जो पिड़ित व्यक्ति है जो मिर्तक है उसको चोट आई चोट किसी समयदस्शिल अंग पे आनी थारण मुर्शित हो गया मुर्चा की अवस्था में ही वह अस्पताल गया तहां पे चिकस्षकों के त्वारा उसको मिर्त गोशित करें अभी तक की चानवीर में जो बात सामने आई है उनके बीच में पहले से भी जोड़ा बहुत मनमुटाव चल रहा था पारिवारी कुछ विवाद थे उनके कल की स्थिती में उनके विवाद बढ़ा और आवेश में करके ऐसी कटना हुई है इस मामले में तीन आरोपी का नाम सामने आया है तीनों को पुलिस ने तदकाल ही गिरप्तार कर लिया है क्राइम ब्रांच के एक हवलदार को 6000 के रिश्वत लेते लोकाइक तो पुलिस में बुदवार शाम को जिनार पार के पास रंगे हातों पकड़ा है उसने शिकायत करता को जूते केस में फसाने के नाम पर रुपे माले थे लोकाइक पुलिस के अनुसार एश्वाग निवासी खालिद कुरेशी एक मीट की दुकान पर काम करता था उसका कोई आपराधिक रिकॉर्ड भी नहीं था उसने दो दिसंबर को लोकाइक पुलिस में शिकायत रच कराई थी उसमें बताया था कि क्राइम ब्रांच का हवलदार महिंदर परसाद उसे जूते केस में फसाने की धंकी दे रहा है और दस हजार रुपे की मांग कर रहा है लोकायद पुलिस ने योजना बनासर खालिद के दौरा हवलदार को चिनार पार्क के पास बुलाया खालिद छे हजार रुपे लेकर आया हवलदार महिंद्र वहाँ अपनी कार में पहुंचा उतने कार रोकी और खालिद को रिश्वत की रखम गाड़ी में रखने को कहा जैसे ही खालिद ने रखम रखी लोकायद ने महिंद्र को पकड़ लिया कारवाई के दोरान दियस्पी संजय जैन, इंस्पेक्टर सलिल, शर्मा, मुगेश्टिवारी और बयूर गौर्शामी थे त्योथर जनपद पंचायत उपाध्यक्ष स्वरव मिश्रा ने त्योथर तैस्सील के एक मातर शाष्किये स्वामी विवेकनन महाविध्याले में परिक्षा केंद्र बनाय जाने के लिए उच्चिशिक्षा मंत्री जीतू पटवारी से मुलाकात कर ग्यापन सौपा और महाविध्याले में परिक्षा करवाने के लिए मांग की जनपद उपाध्यक्ष के इस कदम पर छात्रनेता, आशुतोष, शुकला और अन्य छात्र छात्राओं ने उनके प्रती आभार प्रकट किया इस महाविध्याले का परिक्षा केंद्र वेगत कई वर्षों से ते उथर में 90 किलो मीटर की दूरी पर रीवा में बनाया जाता है जबकि महाविध्याले में अध्यनरत ज्यादा तर छात्र छात्राओं गरीब घर से हैं जिनके पास रिवाजानी की ववस्था नहीं हो पाती और वे परिक्षा से वंचित हो जाते थे हैदरबाद में एक लड़की के साथ हुई अमान भी घटना के बाद पूरे देश में रोज व्याथ है भोपाल के व्यापम चराहे पर कैमरा बैंक आफिसर्स एस्टिशेशन के सामाजीक संगठन के इन पाल के मुंबत्ती जला कर शांती मार्ज निकाला एवं दर्दनाग घटना की घोर निल्दा की सीबी ओए के जॉएंट जनरल से केट्री के के दिरफादी ने कहा कि इस तरहां की घटना करने वाले अपराधियों को बिल्कुल नहीं बक्षा जाना चाहिए और उन्हें जल्दी से जल्दी कड़ी सजा दी जाने चाहिए ताकि आने वाले समय मे इस प्रकार की कोई घटना ना हो इस दोरान बैंक के अधिकारी बड़ी संख्या में मौजूद रहे पत्रकार परिशद ने हैदराबाद में डॉक्टर के साथ हुए अमान वे घटना और नर्सिंगपूर की बर्मान चौकी में एक बालिक के साथ गैंगरेप के बाद हत्या के विरोध में राश्ट्रपती के नाम ग्यापन स्वापा पत्रकार संग का कहना है कि ये घटना इसके लिए सरकार को कड़े कदम उठाने पड़ेंगे और समाच को भी जागरुक रहने के आवशक्ता है तेंदू केड़ा में पत्रकार संग कर आई है रेंग का यांग भार्ति के जो जगन घटने नोड़ेते हैं इसको ले करके इजो सीघरने आए मिलें अफ्रादीयों को जगो कि शीघर कारबाई है इस संबन में महा महें राश्पती के नाम संभोधे ते कि अपनाया है जो तरंड़ की घटना घट रही है उसको लेकर ग्यापन दिया इसके पूर्वी तेनुगा पत्तकार होने समय समय पर इस मांग को ठाते रहे हैं बगर कुछ दिन पेरे जो घटना घटी थी उसके लिए कर ग्यापन दिया इससे परसासा भी सचेत हुआ और जड़ा पुले सक् उसी के ठीक एक गंटे बार मानने ऐसी महोदा है और मानने अन्य जिम्मेदारी कारी इस घटना को लेकर पत्ताल बर्मान पहुँचे और इस पर क्रिया आपको उन्होंने गंबृटाश लिया चूकि अखवार धे धीरे विसार रूप ले रही थी जब गहराई में देखा तो दो वही के स्थानी जैक्ति इसकाने पाएगा हैं पत्तकारों मानना पत्तकारों निसासन से और खास्तों इस राष्पदी महोदा से वांग की है कि यूकि एक नियम है नावाले कुछ फान पर के दिकूई है पुराचार होता है इसके लिए फान की सजा है आप देख रहे है दखल नियूज आपके हब आप देख रहे है दखल नियूज